Hello friends, dear students, I am Praveen Chamlikar in front of you and today we are going to learn something which is very important for class 12th NP board and it is all about chapter 3. I hope, मुझे उमीदे, आपने पहले दोनों chapter अच्छी तर्ज़र देख लिये हैं, जो अमने वीडियो बनाए हैं. चैप्टर नमर बन और चैप्टर नमर टू यदि आपने नहीं देखा हैं तो उसको भी आज ही देखिए, जिससे कि आपको पूरे सीक्वेंस में चैप्टर समझ में आएंगे. आज चुब चप्तर इस्तार्ट करों रहे हैं और यहीं किसको दे रहा है मिस पुष्पा को ने मिस पुष्पा यहां पर जो पुएट है जो पुएट का नाम है निजिम एज कैल देखिए नेम्स प्रणनसीशन थोड़े से अलग अलग है इसे पर ध्यान देना है तो निजिम है उसकी जो कजन है उसकी जो सिस्टर है वो को ने मिस पुष्पा और उस वो उसको फेर्वेल पार्टी दे रहे हैं इसको स्टार्ट करने के पहले इस पोएम के नेचर के बारे में बता दूँ यह 42 लाइन्स वाली पोएम है और इस 42 लाइन्स वाली पोएम में जो हमने इंग्लेश यूज किया है वह यहां पर है बाबू इंग्लेश यह आपको एक वहां जो डेविएड करती हैं इंग्लेश के रूल से जो डेवेड करती है सेंटेंस के स्ट्रक्टर और सेंटेक्स से इअपको इसलस रह बताओ तो जब प्रेटीश आए वह सारे लोग ऐसे थे जो इंग्लिश कर देते थे उसी को हमने बाबु इंग्लिश किया है तो आपको क्वेशन आएगा उसका अंसर इस लेंग्विच विच डेविएट फ्रॉम इंग्लिश रूल्स एंड सेंट सिंटेक्स बाबु इंग्लिश यूमरस है यूमरस मीज व्यंग हसी मजाक वाली है दुबड़ा एक हुआ है अग्ले को बाबु इंग्लिश बहुत है होता है अल्विधा और स्परेंश से वर्ड है में अंवदा मुश में प्रॉस्पेक्ट स्थे अवं भाइडा है यह जब विचित कर शपिक घुच्टGe मैं यहां आपके साथ यह पढ़ रहा हूं इन लाइन को आप साथ साथ में पढ़ते चलिए जिससे आपको वर्ट वर्ट समझ में आएगा बहुत एजी तुम्हारे में आपको बता रहा हूं देखिए गुडबाइ पार्टी फोर मुस्मिस पुष्पा टीयस निजिम ने यहा बहने सस्टरे इस डेपार्टिंग फॉर फॉरेंग फॉरेंग वो विदेश जा रही है आगे वो लिपता है इन टू थी डेज एंड वी आर मीटिंग तुड़े टू विश हर बॉन वोएज वो बोलता है वो दो तीन दिन में विदेश जा रही है और आज हम्या किसे लिए उसको शुब यात्रा कहने के लिए बॉन वोएज कहने के लिए ठीक है पहला स्ट्रेंग जाहें सेकंड इस्ट्रेंग की एदि में बात करूं तो देखिए सेकंड इस्ट्रेंग यहां पर हम बोलनें यू आर ओल नोईंग फ्रेंग्स वाट स्वीटनेस इस इन मिस्पुष फूषप का दे रहा है एक फूषप को मालुम में बोलता है जाने लगने मिस्पुषप का नेचा है एड है डोल रहा है यहां पर में मिठास स्वीटनेस इसमाधूरिय किसकी बार कर रहा हूं केवल बाहरी रूप से नहीं लेकिन आंते प्रोब से यहां पर जो पोईट है वो कहना चाह रहा है कई सारे लोग क्या होते हैं बाहर से बहुत अच्छे दिखाई देते हैं सब्सक्राइब कर देते हुआ है मिश्माइली क्या बड़ा लना रहे महां ना लाइए पहले सी ब्लकाइब कर दोना है किसी किया कोई दुर्गटना हो जाए हम जाके स्माइल करें लाएं कि बड़ा गर्मर हो जाएंगा तो यह उम्रस इसलिए है वो कहता है कि मिस्पुषपा हमेशा मुस्कराते रहना चाहिए अगले स्टेंजा में वो गोल रहा है मिस्पुषपा इस कमिंग फ्रॉम वेरी हाई फैमिली मुष मिस्पुषपा है मेरी जो कजन है मेरी जो सिस्टर है वह बहुत उच्छ वर्ग को उच्छ कुल से मतलब क्या है हर फादर वाज रेणाउंट एडवोकेट इन बुलसर और वो यहां पर बोल रहा है कि यह दो बुल सर से अब एक ऐसी बात होगी यह सी बात होगी यह सी बात होगे उने खाना खाने चले गए और उसको बना दिया गया है अब आगे और वी उसने बड़ा यूमरस बात कही है सूरत आहां यस वन्स ओनली आई स्टेट इन सूरत विद फैमिली मेंबर्स ऑप माई अंकल्स वेरी और फ्रेंड अब वो सूरत को कहां से जोड़ रहा है आप देखिए कुछ उसके पास कुछ बोलने को शब्दी नहीं है सूरत का मैं को याद आया कि एक बार मैं सूरत तो गया हूं अपने पिता के साथ अपने फैमिली मेंबर्स के साथ और हम कहां रोके हम अपने अंकल के एक ओल्ड फ्रेंड के यहां पर भी हमने विजिट किया अब यहां और भी मज़ेदार बाते वो कहां से जोड़ रहा है खाने के लिए वो कहता है एक बात तो जरूर याद है सूरत की कि सूरत में मेरे अंकल के एक ओल्ड फ्रेंड के हमने जब विजिट किया तो उनकी वाइफ थी वो बहुत बढ़िया खाना बनाती थी अब खान खाना खाना से इसका कहीं रिलेशन है क्या कहीं से कहीं तक नहीं लेकिन तो भी वो यह बात कर रहा है अगला स्टेंज देखिए कमिंग बैक टूमिस पुष्पा वो गला चलो अब हम मिस पुष्पा पर वापस आते हैं शी इस मोस्ट पॉपुलर लेडी विट मैं अल्सो अब वो बोल रहा है विट में अल्सो एंड लेडी अल्सो कि जो मिस पुष्पा टीएस है वो एक बहुत पॉपुलर लेडी है किनमें जैंक्स में भी लेडी में भी माने ऐसा नहीं कि अब आप यहां पे अंदाले लगा पारें कि हमें मालूम पढ़ रहा है उसको मिस पु सब्सक्राइब लेडी है नेचर अच्छा है हमारे पास और कुछ कहने को नहीं है अगला सब्सक्राइब कर दो वो कहते हैं हमें जरूर कर देती हूं तुरंत कर देती हूं और मैं उसकी इस अच्छी बात की मैं हमेशा तारीफ करता हूं पुष्पा मिसस नेवर से नो वो कहता है जो पुष्पा है वो कभी भी किसी को मना नहीं करती है वो कहता है जो किसी बात के लिए किसी को मना नहीं करती है तो कभी भी उस काम को करने के लिए मना नहीं करती है एंड टुदेशी इस गोईंग तो इंप्रूर प्रॉस्पेक्ट एंड वी आर विशिंग अर बॉन वोइज वो कहता है कि आज हम यह सारे लोग यहां पर क्यों इखटी हुए हम सारे लोग इसली इखटी हुए क्योंकि हम उसको बॉन वाइज बॉन वाइज मीस क्या है अल समझा हम वो भविश चीह संभावना भवविश अच्छा भव इसलिए वो जा रहे हैं इसको बहुंद बिग गई सक लंग की अरुछ मेर आ दो आयुछ पर रूट और वो कहता है कि इसके बाद जो मिस पुश्पा है वो मिस पुश्पा यहां पर आएंगी और मिस पुश्पा इस वाद को sum up करेंगी Sum up माने end करना, किसी चीश का end करना, उसको बोलते हैं, made points लेकर उसको sum up करना तो friends, ये क्या था? ये हमारा chapter number third था, special English का और chapter number third ये एक पोया में, पोया में goodbye party for Miss Pushpa T.S. इस पूरे में Miss Pushpa के बारे में बताया है, जो जो poet है, जो कभी है, उसकी sister है, उसकी cousin है उसके बारे में, उसके future prospects के बारे में बताया है, I hope आप सब कोई अच्छे चले सम्झ में आया, in coming days definitely we will talk something about the question answer, इसके भी question answer नहीं, कुछ मैं आपके साथ जिसकी share अभी करूँगा, कुछ questions है, जो बहुत easy है, जे की पहला आता है, जो अकसर पहला पूछते हैं, वो है, what has the party been arranged for, party किसके लिए arrange की गई थी, Miss Pushpa के लिए, who is going to foreign country, कौन foreign जा रहा है, Miss Pushpa की जा रही है, whose wife cooked her nicely, किसकी wife अच्छी करे खाना बनाती है, my, his, poet's uncle's, old friend's wife, तो यह सरल चर रहे है, why has surat been mentioned in the poem, surat को यह mentioned किसले की गया, क्योंकि Miss Pushpa के जो father, renowned advocate, शायद वहां से हो, इस तरीके जिसमें, कुछे Babu English, what do you understand by Babu English, और Central idea of the Poya, so I hope that we all are getting the things, हमने जितने भी chapter पढ़े, मैं आपको बहुत easy करके chapter पढ़ा रहा हूँ, यह आपने मेरा वीडियो देख लिया, तो आप इसको कभी भी भी नहीं गुलेंगे, इसलिए आप सारे वीडियो बहुत ध्यान से देखिए, साथ साथ इस चैनल को आप शेयर करें, लाइक करें, सब्सक्राइब करें, एप को डाउनलोड कीजिए, किसी को सब्सक्राइब करेंगे, जिसने में आपको बीच वीच में कुछ पर्सनल्टी डिवल्लप्मेंट, इस्पोकन इंग्लिश और 12th, पर्टिकोई 12th के लिए जब भी में आपकी को वीडियो लेक्टर लोंगा, जब भी में लाइक क्लास लोंगा, अनलाइन होंगा, तो आपको तुरंत आपको नोटिफिकेशन हो जाएगा, So, that's all about it, I hope that we are learning, learn fast, go ahead, touch the sky, fly high, this is all about today's video lecture, this is Praveen Chamalikar, thank you very much.